नमस्कार दोस्तों, मैं महेंदर लेक्षर मेकनिकल गवर्मेंट पॉल्टेक्निक कोलेज जिलवाड़ा आज हम इस्टडी करेंगे टंग्स्टन इनर्ट गैस वेल्लिंग जिसें टिक वेल्लिंग के नाम से भी जानते हैं और इसका एक दूसरा नाम गैस टंग्स्टन आर्क वेल्लिंग भी है जो कि शॉर्ट फॉर्मेट जी टीए डबलू कहलाता है यह एक आर्क वेल्लिंग प्रोसेस है जिसमें एक नॉन कंजिमेबल टंग्स्टन इलेक्टोड की मदद से वेल्लिंग बनाई जाती है इस वेल्लिंग में हम इस्टेट पॉलरिटी यूज करते है इस्टेट पॉलरिटी मतलब जिसमें एलेक्टोड को नेगेटिव रखा जाता है जबकि हम अन्य वेल्लिंग जैसे ऐसे में डबलू जिसे नॉर्मल लेंग्विज में आर्क वेल्लिंग कहते है उस वेल्लिंग म जैसा कि हम डाइग्राम में देख रहे हैं कि इसमें टंक्स्टान एलेक्टोड जो की सेंटर में हमें दिखाई दे रहा है वो जीटे डबलू हैड जो की इसका जो एलेक्टोड होल्डर है उसमें लगा रहता है और ये एलेक्टोड नोन कंजीमेबल होता है और इस एलेक्टो रोड है उसे मेल्ट किया जाता है और वेल्ड वीट पर दिपोजिट किया जाता है, इससे वेल्ड वीड आगे सागे बनती जाती है, और साथ में उस वेल्ड वीड को उकसिडिशन से बचाने के approach, शिल्लिंग गेस का यूज किया जाता है वो इलेक्टोड के उपर से होती भी उस वेल्ड वीड पर एक कवरिंग बना देती है जैसा कि हम देख रहे हैं और शिल्लिंग गेस मैनली आरगन गेस यूज की जाती है और इस तरह से आगे सा आगे एक हैंड से वेल्डर इस इलेक्टोड को पकड़े रहता है और दूसरे हाथ से फिलर रोड को हाई हीट पर डिपोजिट करतावा आगे से आगे बढ़ता जाता है यह हुई टिक वेल्डिंग की मैन वर्किंग जो की बेसिक वर्किंग कहलाती है टिक वेल्डिंग के एडवांचेज टिक वेल्डिंग के जो एडवांचेज है वो निम्न प्रकार है पहला इससे हम एक वाइड वेराइटी ओफ मैटल्स पर वेल्डिंग कर सकते हैं जो कि Aircraft इंडेश्टिह में काम आती है तूसरा inner gas की जो shielding होती है उसकी वजहसे weld weed का oxidation नहीं होता है इसले llegó flux की को जरत नहीं होती है और इसमें किसी भी तरह का स्पैटर नहीं बनता है और बनता भी है तो बहुत कम मात्रा में बनता इस से में एक बहुत क्लियर वेल्ड वीड मिलती है जो ता इस में वेल्ड वीड की मदद से जो थिन सेक्षन है या हाई गेज शीट है उस पर भी वेल्डिंग की जा सकती है पाचवा इसमें high quality और high purity की weld bead हमें मिलती है compare to other welding process या joining processes इसका एक main फाइदा ये है कि इसमें high depth of penetration मिलता है जैसे कि हम देखते हैं SMAW जो welding होती है उसमें back side में penetration इतना अच्छा नहीं मिलता है इस वज़े से जो भी complicated shapes होती है जहाँ पर back side से processing करना या welding मारना possible नहीं है वहाँ पर tick welding का use किया जाता है ताकि अच्छा penetration मिले और back side से welding करने के जड़क ना पड़े साथी साथ ये एक precise welding है और इसका एक main फाइदा ये है कि overhead welding position जो की बहुत ही मैथपूर्ण welding position है कहीं complicated जहाँ पर shape रहते हैं वहाँ पर करने के लिए उसमें भी इस welding को किया जा सकता है जबकि अन्य किसी welding में weld bead या molten weld pool का by gravity गिरने का डर रहता है लेकिन इस welding में ऐसी कोई दिकत नहीं होती है इस तरह से टिक welding अपने आप में बहुत सारी खूबया रखती है नाव इसके जो disadvantages हैं हम उस पर study करेंगे पहला disadvantage है कि एक बहुत ये time consuming process है और ये बहुत ही slower है any other welding machine available in market उसके compare में और इसमें एक skill welder की जरुत पढ़ती है क्योंकि जो भी welder इस welding को करता है वो एक हाथ से filler rod पकड़ता है और दूसरे हाथ से welding holder पकड़ता है और बहुत ही तरीके से इसमें welding की जाती है जिसमें skill welder की जरुत पढ़ती है इसके साथ ही इसमें safety की भी जरुद होती है क्योंकि ultra warrior rage welding के दौरा निकलती है जिससे हमें खत्रा बना रहता है साथ ही इसमें inner gas की जो cost है वो महिंगी पड़ती है क्योंकि उसमें organ gas के cylinder या inner gas के cylinder consume होते है जैसा कि दूसरी welding में नहीं होता है इसके साथ ही इसमें जो filler material deposition rate वो बहुत ही कम है इसलिए किसी particular weld को बनाने के लिए बहुत ज़़ा time खर्च होता है साथ ही इसमें जो initial cost है वो बहुत ही high है क्योंकि इसके जो equipment होते हैं वो बहुत ही high cost के होते है तो ये थे tick welding machine के बारे में कुछ describe जिसमें advantage, disadvantage साथ ही उसकी working के बारे में बताए गया था Thank you